Hello friends, welcome to Rkstudy_planet. इस वीडियो में हम लोग khan sir ki kitab से, जो कि ग्यारह हज़ार प्लस क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं, जो हर एग्जाम में पूछे गए थे रेलवे का, तो इसको हम लोग एक क्वेश्चन बैंक की तरह हम लोग ले सकते हैं। तो इसमें हम लोग केमिस्ट्री का अगला पोर्शन को देखने वाले हैं, जो कि मिश्रण को अलग करने की प्रमुख विधियां हैं। इससे भी रेलवे में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। और इससे पहले का वीडियो में हम लोगों ने धातु, अधातु और उपधातु इससे संबंधित प्रश्नों को सॉल्व कर लिए थे। तो इसके बाद है मिश्रण को अलग करने की प्रमुख विधियां। तो चलिए देखते हैं, इसमें से कुल मिलाकर के चौदह प्रश्न हैं जो पिछले कई वर्षों में इससे पूछे गए हैं क्वेश्चन। ठीक है, तो चलिए हम लोग एक करके देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्ध्वपातन कर सकता है। ठीक है, ऊर्ध्वपातन जो है वो क्या होती है, एक विधि होती है जिसमें ठोस पदार्थ कोई द्रव पदार्थ छोड़े बिना ही सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है। ठीक है, यानी कि जैसे बर्फ़ को हम लोग पिघलाएंगे तो वह पहले द्रव बनेगा, उसके बाद फिर हम लोग उसको गर्म करेंगे तो वो भाप बन के उड़ेगा। ठीक है, लेकिन इसमें क्या होता है कि ऐसे पदार्थ जैसे कि कपूर हो गया, ठीक है, तो उनको अगर हम लोग रखा रहने छोड़ देते हैं ऐसे ही, तो क्या हो जाता है कि वह बिना कोई द्रव पदार्थ छोड़े बिना ही सीधे वह गैस में परिवर्तित हो जाता है। ठीक है, तो इस विधि को हम लोग ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ठीक है, आपने पढ़ा होगा। तो इसका जो आंसर हो जाएगा कि अमोनियम क्लोराइड जो है, अमोनियम क्लोराइड वह ऊर्ध्वपातित पदार्थ है, यानी कि यह जो है ऊर्ध्वपातन कर सकता है। आंसर हो जाएगा इसका सी नंबर, अमोनियम क्लोराइड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्ध्वपातन नहीं है। तो कौन सा ऐसा पदार्थ है जो ऊर्ध्वपातन नहीं कर सकता है? तो आंसर हो जाएगा इसका बी, बर्फ। ठीक है, और बाकी अमोनियम क्लोराइड जो है यह ऊर्ध्वपातन कर सकता है। ठीक है, कपूर भी कर सकता है, और नेफ्थलीन की गोली जो होती है वह भी ऊर्ध्वपातित हो जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है तीसरा नंबर कि निम्न में से कौन सी विधि जल को पंकिल से अलग करेगी। ठीक है, जल को पंकिल से, पंकिल मतलब जैसे कि जो अवसाद नीचे बैठ जाते हैं, ठीक है, तो जैसे जल में हम लोग मिट्टी को घोलेंगे तो क्या होता है कि पंख बैठ जाता है नीचे। ठीक है, तो कौन सी विधि जो है यह जल को पंकिल से अलग करेगी? आंसर हो जाएगा निस्यंदन विधि। ठीक है, निस्यंदन विधि से हम लोग जल को पंकिल से अलग करेंगे। ठीक है, फोर नंबर देखते हैं, चौथा नंबर क्वेश्चन कि जल शोधन में कौन सी प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है? तो जल शोधन में विपरीत परासरण दाब का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, यानी कि आंसर हो जाएगा बी नंबर, विपरीत परासरण। उसके बाद देखते हैं फाइव है, इनमें से किसे जल को शुद्ध कर, शुद्ध बनाने हेतु प्रयोग में लाया जाता है? तो जल को शुद्ध बनाने के लिए हम लोग रिवर्स परासरण करते हैं। ठीक है, क्या करते हैं? रिवर्स परासरण करते हैं। ये आरआरबी एनटीपीसी अठारह एक दो हज़ार सत्रह में क्वेश्चन जो है पूछा गया था सेकेंड स्टेज में, ठीक है, सेकेंड शिफ्ट में। उसके बाद आगे देखते हैं हम लोग, सिक्स नंबर है विलवणीकरण यानी कि डिसैलिनेशन क्या है। आंसर होगा यह एक प्रक्रिया है जिसमें नमकीन पानी से खनिज पदार्थ अलग कर, करती है। तो डिस्टिलेशन से हम लोग क्या करते हैं, तो नमकीन पानी से खनिज पदार्थ को अलग करते हैं। अगला देखते हैं, अगला है कि पानी से हाइड्रोजन को अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। पानी से हाइड्रोजन को अलग करना यानी एच टू ओ होता है, ठीक है, एच टू ओ होता है पानी का सूत्र। तो यहाँ से जो है हाइड्रोजन को अलग करना है, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, तो आपको विद्युत अपघटन करना होगा, ठीक है, यानी इलेक्ट्रोलाइसिस करना होगा। तो हम लोग हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को अलग कर सकते हैं। एट नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक ऊर्ध्वपातक पदार्थ नहीं है, ठीक है, ऊर्ध्वपातक पदार्थ नहीं है। तो अभी हम लोग देखे थे कि कपूर है, ठीक है, नेफ्थलीन है, अमोनियम क्लोराइड है। तो इसका आंसर क्या होगा, तो सोडियम सल्फेट होगा। सोडियम सल्फेट जो है ऊर्ध्वपातित पदार्थ नहीं है। उसके बाद है नाइन नंबर कि निम्न में से, निम्नलिखित में से किसका ऊर्ध्वपातन किया जा सकता है, ठीक है। तो हम लोग ऊपर देखे थे क्वेश्चन क्या हो जाएगा, अमोनियम क्लोराइड। तीन को याद रखिएगा इसमें, अमोनियम क्लोराइड, कपूर, नेफ्थलीन की गोलियां, ठीक है, ये तीनों। उसके बाद हम लोग आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है कि सोडियम क्लोराइड से, ठीक है, सोडियम क्लोराइड से अमोनियम क्लोराइड को अलग करने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का प्रयोग करेंगे, ठीक है। तो ऊर्ध्वपातन का प्रयोग करेंगे, क्योंकि यहाँ पे अमोनियम क्लोराइड जो है वो क्या है, तो ऊर्ध्वपातित पदार्थ है। जब हम लोग इसको गर्म करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये, ये जो है भाप बन के यानी कि सीधे गैस में परिवर्तित हो जाएगा। कौन, अमोनियम क्लोराइड। तो इससे सोडियम क्लोराइड जो है वो बच जाएगा। यानी कि नमक में अगर हम लोग अमोनियम क्लोराइड मिला दिए हैं तो उसको गर्म करने के लिए हम लोग ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन की प्रक्रिया को अपनाएंगे। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिश्रण अलग अलग कीप या फनल द्वारा अलग किया जा सकता है, ठीक है। तो फनल द्वारा यानी कीपीकरण विधि हम लोग किसमें यूज करते हैं, तो तेल और पानी का मिश्रण को अलग करने के लिए, ठीक है, तेल और पानी का मिश्रण को अलग करने के लिए। बारह नंबर है कि समुद्र में पानी के अलवणीकरण यानी कि डिसैलिनेशन के लिए इस्तेमाल किए जाने वाली तकनीक में से कौन सा एक है, ठीक है। तो समुद्र के पानी का जो अलवणीकरण को करने के लिए हम लोग लवण को हटाने के लिए समुद्र का पानी में हम लोग किसका यूज करते हैं, तो आसवन विधि का यूज करते हैं, ठीक है। चलिए आगे हम है क्वेश्चन कि मोहो मापने का उपयोग किसके मापने के लिए किया जाता है। मोहो मापने का उपयोग जो है कठोरता मापने के लिए किया जाता है। मोहो मापने का उपयोग कठोरता मापने के लिए किया जाता है।
अगला क्वेश्चन है कि पानी और चौक, ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि पानी और चौक यानी कि खड़िया के मिश्रण को अलग कैसे किया जा सकता है? आंसर इसका हो जाएगा अवसादन के द्वारा, ठीक है, अवसादन के द्वारा, क्योंकि पानी जो है, पानी में चौक जो है वो घुलेगा नहीं। जब इसको कुछ देर हम लोग छोड़ देंगे तो अवसाद के रूप में चौक जो है वो नीचे की ओर बैठ जाएगा, जबकि पानी जो है वो क्या होगा, वो ऊपर रहेगा। तो इस विधि को हम लोग क्या बोलते हैं, अवसादन विधि बोलते हैं। तो अवसादन के द्वारा हम लोग अलग कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कुल मिला करके जो है चौदह प्रश्न थे और हम लोग मिश्रण को अलग करने की प्रमुख विधियां हम लोग पढ़ लिए हैं। इसके बाद आगे एक छोटा सा टॉपिक है पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन, ठीक है। इसमें कुल पांच क्वेश्चन है, तो हम लोग इसी वीडियो में हम लोग इसको पढ़ ले रहे हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक वाष्पीकरण की दर को कम कर देता है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा नमी। बाकी तापमान में वृद्धि होगा तो वाष्पन की दर तेज होगा, सतह का क्षेत्रफल में वृद्धि होगा तो वाष्पन की दर तेज होगा। इसीलिए हम लोग भींगे हुए कपड़ा को फैला कर रखते हैं ताकि उसका सतह बढ़ जाए और वाष्पीकरण की दर तेज हो जाए और क्या हो जाए कि कपड़ा सूख जाए। हवा की गति ज़्यादा हो गई तो वाष्पीकरण की दर भी तेज होगा, ठीक है। तो आगे देखते हैं हम लोग दूसरा नंबर क्वेश्चन कि एक सतह की घटना है कौन सी, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा भाप। भाप एक सतह की घटना है, ठीक है, यानी कि सरफेस से क्या होता है, भाप जो है वो उठता है, यानी आंसर हो जाएगा सी नंबर, भाप। भाप एक सतह की घटना है। तीसरा नंबर देखते हैं कि तरल अवस्था में से गैस अवस्था में रूपांतरण को क्या कहते हैं। तरल अवस्था से गैस अवस्था में रूपांतरण को हम लोग वाष्पीकरण कहते हैं। तरल अवस्था से गैस में रूपांतरण को हम लोग वाष्पीकरण कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कि मध्यवर्ती तरल अवस्था से गुजरे बिना एक पदार्थ सीधा ठोस अवस्था में से गैस अवस्था में परिवर्तित होता है, तो इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, ऊर्ध्वपातन बोलते हैं। कि अगर कोई पदार्थ है वह तरल अवस्था को छोड़ देता है, जैसे कि ठोस द्रव और गैस होता है, ठीक है, सॉलिड लिक्विड और गैस होता है, तो उसमें हम लोग जो सॉलिड पदार्थ है वो सबसे पहले उसको हम लोग पिघलाएंगे तो क्या होता है कि सबसे पहले वह तरल अवस्था में आता है, फिर उसको और हीट करते हैं तो वह भाप बनता है। लेकिन कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो तरल अवस्था में आए बिना सीधे गैस में परिवर्तित हो जाते हैं, तो उनको हम लोग ऊर्ध्वपातित पदार्थ बोलते हैं, ठीक है। और इस प्रोसेस को हम लोग ऊर्ध्वपातन कहते हैं। आगे है लास्ट इसका कि पांचवा नंबर कि द्रव के ठोस में परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। तो द्रव से ठोस बन गया, ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं संघनन बोलते हैं या फिर क्या बोलते हैं, हिमीकरण बोलते हैं, ठीक है, हिमीकरण बोलते हैं। चलिए ये था हम लोग इस वीडियो में पढ़ लिए कि मिश्रण को अलग करने की प्रमुख विधियां और पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन, ठीक है। इससे अगला वीडियो में हम लोग विलयन से क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक है, और उसमें जो है सॉल्यूशन करना पड़ेगा, तो उसको हम लोग देखेंगे कैसे इस, इस सब क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। जैसे कि क्वेश्चन है कि एक विलयन में पानी का मात्रा जो है 320 ग्राम है और लवण की मात्रा 47 ग्राम है, तो द्रव्यमान प्रतिशत के द्वारा विलयन की सांद्रता ज्ञात कीजिए, ठीक है। और आंसर जो है परसेंटेज में दिया गया है, तो ये रटने वाला क्वेश्चन तो हुआ नहीं, ठीक है, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो अगला वीडियो जो होगा इसका सॉल्यूशन होगा कि विलयन से संबंधित इतने प्रश्न पूछे गए थे उनका सॉल्यूशन हम लोग करेंगे, ठीक है। जो बाकी सब जो रटने वाला क्वेश्चन होता है, जो समझ, जो कुछ कुछ याद करने वाले क्वेश्चन होते हैं, तो उनको हम लोग इसी तरह से ऑप्शनल क्वेश्चन जो टिक करके हम लोग पढ़ते जाएंगे, ठीक है। इस तरह हम लोग पूरा वीडियो को ख़त्म करेंगे। दोस्तों अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, ठीक है। तो फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.